हम लोग तो बार बार कह रहे हैं कि पीएगा तो मरेगा कर सराब पीने से और किस चीज़ से मरा है अगर सराब पिया और गदा सराब पिया मर गया उसको हम लोग मदद करेंगे सवाल ही पैदानी होता है ये तो इतनी गंदी बात है और अगर आप लोग में से कोई इस बात को सोचता है तो आप कहिए कि सराब बंदी को बंद कर दीजे यह कोई तरीका है ऐसा मुझको तो आस्चर्ज होता है मुझको तो आस्चर्ज होता है कि अगर इसमें कहे कि अगर कोई सराब पी गंदा सराब पीने से जहरीली सराब पीने से बढ़ गया तो उसको हम लोग मदद करेंगे तब तो इसका मतलब सराब बंदी खतम कर दीजिए सराब पीने वाले को मदद किया जाता है अरे सराब गंदा पिया पता चल गया ना कि तुम पीते हो और कभी तुमको जहरिली मिल जाएगा तो मर ही जाओगे यही तो बात है आई यह मेरा कहा हुआ है कृष्ण भगवान का भी आपनों को पता है ज़रा पता कर लीजिएगा जो अपने को समझते हैं मुस्लिम समुदाय का भी देख लीजिए धरम का एक एक शी आप अगर देखिएगा तो पता चलेगा कि कोई धरम मानने वाला भी ठीक नहीं मानता है और कोई सही मायने से करता है बापु ने क्या कहा था हम तो कभी-कभी देखते हैं अख़वार में कोई लिख देता है हम रास्पिता महात्मा गांधी ने जो कहा है एक-एक घर में हम पहुचा दिये है और अब आपको तो हम इतना बार हर जगा बोलें अभी बोल रहा था ही जोग बोलिये अभी जो हम बारा दिन सब जगा गए हैं आई इसका लोग भी जो रहता था तो ही हमारे पक्ष में भासन दे रहा था वहाँ अब राज उल्टा बोल रहा तो क्या मामला हो गया हम तो लागू किये हुए है तो जो राज कर रहे हैं आज देश में उनके राज में भी लागू है अब वहाँ पर क्या हो रहा आप ज़रा बताईए हम लोग तो एक अकेला राज जहें बिहार में जो पूरा मजबूती के साथ सराब बंदी करने की कोशिस कर रहा है और जहां कहीं भी कोई अधिकारी आपको मालूम है इतने लोग गिरफतार हो रहे हैं और इतने लोगों को डिस्मिस किया जा रहा है अगर कोई गड़बड करता है तो तो उसमें कोई बतलब नहीं लेकिन हमने तो कहा है कि भाई कोई गड़बड करता है तो असली उसी को पकड़िए कोई गरीब तबका का आदमी इधर उधर कोई माल लीजिए कि गरीबी के कारण किसी के काम में लग गया दारूत पीने से नमबरा जी दारूत पीने से नमबरा जहरीली सराब है न तो उसके बारे में हाथ जोड़के प्रात्ता करेंगे कभी नहीं करना ची ये लोग कई से बोल रहा है कहा है सपोर्ट किया था सराब बंदी का और आपको मालूम है जब हम लोग क्या भासंदिया था कहा कि बड़ा अच्छा काम किया यहाँ पर बिहार में सराब बंदी लागू किया अब आज कल देख लिजिए अब हम अलग हो गए हैं तब इसी पर हंगामा कर रहा है अब हो गया अब हालत समझ लिजिए लोगों का क्या हालत हो गया इसको तो गंदी चीज है अगर सराब मर रहा है तो आप सोच लिजिए इसको तो तो और हम लोग खूब परचारित करते हैं देखो मर रहा है पीओगे बरोगे तभी तो हमी कह रहे हैं पुरा अभियान है बात समझ लिजिए कभी ये बात नहीं कहना चाहिए किस तरा आप होता है अगरीब गुर्बा दबका है उसके लिए हम कितना कर रहे हैं भाई कितना ज़्यादा हम लोग उफर दे रहे हैं हम लोग ने कहा कि सब धंधा में मतलग ये एक लाख रुपय आपको देगे दूसरा काम करिए जरूरत पड़ेगा तो सरकार एक लाख से भी ज़्यादा बढ़ा करके उसको काम करने का मौका देगी लेकिन घरो तो भाई क्या फाल तू काम हो रहा है भाई तो ये बात तो आश्चर्ज की बात है कोई अपने को गरीब कहे ये कोई तरीका है क्या गरीबों के उत्थान के लिए ने काम हो रहा है पहले बच्चों को पढ़ा पाता था कोई नौकरी करता था कोई काम करता था दारू पी के आता था घर में जगड़ा करता था और अब जब दारू पीना बंद कर दिया तो घर की स्थिती सुधर गई तो ये गरीब तपका के लोग का ही तो कहा हुआ भासन है अभी भी कुछ लोगों को अगर लग रहा ये बात बहुत गंदी बात है वो अपना नुक्सान कर रहा है हम लोग तो सब कही तमें काम कर रहे है जो बात ही दोग बोल रहा है आजकर पूरे तोर पर ये लोग बोल रहे हैं तो इसल्य किसी ने किसी को अपने साथ करने के चकर में है कि कम से कम यह आ जाए तो कि कौन कहां जाएगा उसकी अपनी इच्छा है लेकिन हम लोग तो बताएंगे कि आप बेहतर काम करने के लिए आपको मदद दे रहे हैं आप अच्छा काम करिए गंदा काम मत करिए बुरा काम करने के लिए कोई मतलब है लेकिन हम एक बात तो कहेंगे आप के दुरिया का कोई भी आदमी है सब आदमी सही हो ही नहीं सकता है ये तो impossible है हर आदमी ठीक नहीं हो सकता हाँ अरे वो तो है ही तो सब जानते ही है आज जहरीली सराब का बोल रहा है जरा बताईए बिहार में जहरीली सराब से पीने वालों की संख्या जब सराब बंदी लागू नहीं था तब भी और आज भी उसकी संख्या कम है आज दूसरी जगा खूब जहरीली सराब जहां सराब बंदी लागू नहीं है वहां भी जहरीली सराब पीके मर रहा है अर्याना कहां नहीं है यूपी सब जगा का देख लिजिए हिसाब किताब तो जब आब बात ये है कि यहां जहरीली सराब पीके मरा तो हम लोग से इसका खूब परिचार कर रहे हैं कि पीओगे मरोगे आप उसी को दूसरे रूप में बता रहा है अज़ तब इस तरह से मरता है तो दूसरा देगा कहनी छापते हो जब जब तो तुम क्यों खोले हुए हो बता वहाँ अज़ा सराब बंदी भी लागूं कि यह वहाँ का भी हाल है तो करते तो हैं नहीं अब इस बात करना आप सोच लीजिए अब तो हम आपको हम बता रहे हैं अब तो हम एक बार और फिर हर जगह जाकर कि हम कहेंगे कि अगर सराब के पक्ष में कोई बोल रहा है तो आप याद रखिए ये कभी आपके हित में नहीं जाएगा उल्टा काम है और ये सब बात बताईए आई लोग तो सबसे जाते हैं न कर रहा है जी जगड़ा कराने में लगा हुआ है हिंदो मुसलिम सब में कहीं न कहीं आप भी अपने अधीन किसी को रख्षे हुए है न अकरा हमको गाली देना ताकि तुमको मुसलिमा दे देगा आई धर भर कर रहा है सब ताप देखन रहे तो सब जग़ा जा करके तो एक एक बात को कह देना पड़ेगा अगर होस में आईएगा कौन सा काम हो रहा है कोई विकास का काम हो रहा है इन सब प्रचर्चा होती है आज इस राज में वो एक एक जो गिरा और पूल आप सोच लिजिए कितने बड़ी संख्या में लोग बरे एक दिन छपा आई इसके बात कुछ नहीं छपा अब बताईए नहीं यहां जो हुआ था गुजरात में हुआ